नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary। आज कई मुद्दों पर बातचीत करेंगे। मेरे साथ bhau torsekar जुड़ रहे हैं। भगत सिंह कोश्यारी के बयान को इतना तूल क्यों दिया गया और भगत सिंह कोश्यारी इस तरह के बयान दे ही क्यों रहे हैं?
हाँ, ये तो उनको बोलने की, ऐसे बोलने की जरूरत नहीं थी। देखो, हर, हर जगह आप जाएंगे, जाओगे तो वहां के कुछ ना कुछ, अ, संवेदनशील बातें होते हैं, उस पर अगर हमारी पूरी समझ नहीं है तो उस पर हम कमेंट करनी नहीं चाहिए। राज्यपाल ने ऐसी कोई बात करने की कोई जरूरत नहीं थी, मौका भी नहीं था।
सही।
ये भाई अच्छे लोग हैं, उनका सत्कार हो रहा है, उनको डिलीट दी जा रही है, तो शिवाजी से उनका कंपैरिजन करने की जरूरत नहीं थी। इसके पहले भी दो तीन बार हुआ महात्मा फुले और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले, इनकी तो दस बारह साल की उम्र में शादी हो गई थी। ये सब बोलने के आज के जमाने में जरूरत नहीं, जब आपको मालूम है कि आपके खिलाफ लोग लाइन लगाए बैठे, आपको कहाँ आपको बदनाम करना है। ऐसे वक्त में हमको एक एक शब्द समझकर बोलना चाहिए। तो भगत सिंह कोश्यारी को ऐसी बात करने की, देखो इसमें इंसल्ट है ऐसा मैं नहीं मानता, क्योंकि उन्होंने अगर उसमें आशय है कि शिवाजी महाराज उस जमाने के आदर्श थे जिन्होंने जो रास्ता दिखाया उस पर एक समाज चल पड़ा था तीन सौ चार सौ साल पहले। आज के जमाने में अगर गडकरी वगैरह शरद पवार जैसे नेता है तो वो नेता, समाज का जो नेता होता है वो रेफरेंस में बोल रहे थे, लेकिन अगर आपके सामने वाला आपको गलत ठहराने के लिए नजर गड़ाए बैठा है तो आपको ये बोलने की जरूरत नहीं थी। अब देखिए वहां शरद पवार बैठे थे, क्यों शरद पवार को गुस्सा नहीं आया?
जी।
मुझे एक बोलिए कि भगत सिंह कोश्यारी की निंदा हो रही है तो शरद पवार की क्यों नहीं हो रही? आप जिसको जूते मारो बोल रहे हो राज्यपाल को, उसके हाथ से शरद पवार ने वो पदवी ले ली, क्यों नहीं फेंक दी वापस? भाई नहीं चाहिए ऐसे इंसान से, इस, ऐसे इंसान के हाथ से जो डिलीट मिली है मुझे वो मंजूर नहीं, मैं वापस करता हूं। उसी मंच पर शरद पवार बोल सकते थे, लेकिन नहीं, शरद पवार चुप बैठे। इसका मतलब साफ है कि ये सब मामला आफ्टर थॉट है, पश्चात बुद्धि है कि अरे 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 इसको पकड़ो, अभी ये चांस मिल गया। तो इस ढंग से बात, आप बारह घंटे के आठ घंटे के बाद वो एक लाइन पकड़कर बोल देते हो और सब बवाल खड़ा कर देते हो, तो बात साफ है। तो ये सब जो कोई जूता मारने का नाटक कर रहे, एक पुतला फूक रहे, तो वो सयान है और शरद पवार क्या पागल है?
क्यों शरद पवार जब बोल बोला जा रहा था तब शरद पवार ने प्रोटेस्ट क्यों नहीं किया? महाराष्ट्र के सबसे जम-, समझदार नेता कौन है? शरद पवार माने जाते ना। तो उस वक्त शरद पवार को क्यों नहीं रियलाइज हुआ कि ये शिवाजी महाराज का अपमान है और महाराष्ट्र को ये सहन होने वाला नहीं है? तो सबसे पहले खड़ा होना चाहिए था शरद पवार को उसी जगह। मुझे कुछ याद, बात याद आती है,
जी।
डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अमेरिका में किसी यूनिवर्सिटी में लेक्चर देने गए थे, मैंने कहीं पढ़ा है। तो वहां ये गोरे नहीं है इसलिए एक रेस्टोरेंट से उनको बाहर निकाला गया, तो वो वही उपोषण के लिए बैठ गए, हंगर स्ट्राइक पर बैठ गए। और जब यूनिवर्सिटी ने उनको समझाने की कोशिश की, बोले मुझे लेक्चर देना ही नहीं, मैं वापस जाऊंगा। ऐसे भेदभाव जिस देश में चलते, मुझे वहां रुकना नहीं है, मुझे ना लेक्चर देना है, वो निकल कर वापस आ गए थे।
<laughs>
तो शरद पवार उस मंच पर क्यों बैठे रहे, ये असली सवाल है।
जी, जी, जी।